हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ आयुषी और आज मैं बनाने वाली हूँ jalebi. तो ये जो jalebi है ना, ये बहुत ही झटपट बनने वाली है और बहुत ही crispy बनेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास बची थी Chasni. तो ये रसगुल्ले की Chasni बची थी, तो मैंने सोचा इसे क्यों वेस्ट करना, तो इसी का ही हम यूज़ करते हैं। मैंने इसमें डाल दिया है Elaichi और Kesar और इसमें थोड़ा मैंने Food color ऐड कर दिया। इसको अच्छे से मिक्स कर दिया और थोड़ा बॉयल आने के लिए इसे छोड़ दिया है। तक हम बनाते हैं jalebi का बैटर। तो मैंने यहाँ पर ले लिया 1 Cup Maida, 1 Tbsp मैंने Ghee ले लिया और Eno ले लिया है। तो देखा, इसमें सिर्फ 3 चीज़ें चाहिए और हमारा jalebi का बैटर तैयार हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पर एक बोल ले लिया जिसमें मैंने डाल दिया Maida, Ghee. अब मैं इसे अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर दूँगी। तो हमें इस तरह से मिक्स करना है कि Maida और Ghee अच्छे से आपस में मिक्स हो जाए। अब यहाँ पर ये मिक्स भी हो चुका है। मैंने इसमें डाला है Eno और इसमें थोड़ा पानी डाल के इसे एक्टिवेट कर दिया है। अब इसको भी हम कर देंगे मैदे के संग मिक्स। अब मैंने यहाँ पर ले लिया है 1 Cup पानी। तो ये पानी एक साथ नहीं डालना है, हम इसे थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे क्योंकि हमें इसका बैटर ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है और ज़्यादा रनी भी नहीं बनाना है। तो हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें पानी डालते रहेंगे और इस बैटर को मिक्स करते रहेंगे। तो आप देख रहे हैं मैं यहाँ पर 2-3 बार पानी ले रही हूँ और इसको अच्छे से मिक्स कर दी। तो मिक्स करते करते आप देखोगे कि इस तरह से हमारा ये बैटर हो जाएगा। तो यहाँ पर देख रहे हो आप कि हमारा बैटर काफ़ी स्मूथ हो गया है, बहुत अच्छा हो गया है। तो आपने देखा होगा कि हमारा जो बैटर है कितनी जल्दी बन के तैयार हो गया है। अब आप देख रहे होंगे कंसिस्टेंसी, तो इस तरह से हमें रखनी है। तो हमने एक पॉलीथीन ली है, तो पॉलीथीन में हमने वो बैटर डाल दिया है और अच्छे से हम इसे नीचे तक प्रेस करेंगे कि वो नीचे तक आ जाए। उसके बाद हम इसे रबर से टाइट से बांध देंगे। ठीक है, अगर आपके पास पाइपिंग बैग नहीं है आप पॉलीथीन का यूज़ कर सकते हैं। मैंने भी यहाँ पर पॉलीथीन का यूज़ किया है। अब बारी है इसके कट करने की। तो यहाँ पर जब कट करोगे तो ज़्यादा बड़ा भी नहीं करना है कि उससे फिर बहुत ही मोटी jalebi बनेगी, सिर्फ ज़्यादा पतली भी नहीं करनी है। ठीक है, तो हमें ठीक रखना है। तो यहाँ से मैं चेक कर रही हूँ, तो आप देख रहे हो कि यहाँ पर हमारी जो jalebi का बैटर है सही से निकल रहा है। और यहाँ पर मेरा तेल भी गर्म हो चुका है। अब बारी है इसके jalebi बनाने की। तो बस हमें ऐसी घुमा घुमा के जलेबियाँ बनानी है। तो शुरू शुरू में तो अच्छे परफेक्ट शेप आता नहीं है, आप मेरी भी देख सकते हो। तो आप जब धीरे धीरे करके आप इसे बनाते रहोगे तो आपकी प्रैक्टिस भी अच्छे से हो जाएगी। तो यहाँ पर मैंने फ्लेम लो रखा है क्योंकि jalebi हमारी ज़्यादा डार्क ब्राउन ना हो जाए, हमें सिर्फ ऐसी गोल्डन ब्राउन रखना है। और यहाँ पर देख सकते हो हमारे jalebi में भी कलर आ चुका है और मैं इसे एक प्लेट में निकाल देती हूँ। तो देखिए कितनी अच्छी लग रही है, इतनी सुंदर लग रही है जलेबियाँ, और ज़्यादा मोटी भी नहीं है और ज़्यादा इसमें बारीक भी नहीं है।
अब हम दूसरा बैच शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मेरी दूसरा बैच में मैंने जलेबियाँ निकाल ली है। तो अब बारी इसकी Chasni में डालने की। तो मैंने यहाँ पर सारी जलेबियों को Chasni में डाल दिया है और अच्छे से इसे भिगो दिया है। हम इसे दो तीन मिनट तक रखेंगे जिससे कि jalebi के अंदर सारा जो Chasni है चला जाए अच्छे से। तो अब मैंने एक एक करके सारी जलेबियाँ भी निकाल के रख दी है। तो अब बारी है इसकी प्लेटिंग की। तो हम इसे अच्छे से सजा दिया है मैंने। तो आप इसमें रबड़ी डाल सकते हैं, अपनी मनपसंद कोई भी चीज़ें आप इसमें ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर पिस्ता से इसे गार्निश किया है और वो इतनी अच्छी लग रही है देखने में, तो मुंह में पानी आ गया है। तो देखिए, आप ज़रूर घर पे ट्राई कीजिए और आपको बहुत पसंद आएगी। ये इंस्टेंट crispy jalebi आप आने वाले फेस्टिव सीज़न में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye.